इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
ADEL 10 Deasth Drop drops bronchial asthma, spastic bronchitis और अस्थमा के साथ गैस्ट्रिक परेशानियों के इलाज में प्रभावी हैं। अवयवों के संचयी प्रभाव ब्रोंकियल अस्थमा और अन्य स्पास्टिक विकास पर लंबे समय तक एंटी स्पास्टिक प्रभाव डालते हैं। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये श्वसन तंत्र से संबंधित मुद्दों जैसे सूखी खांसी और अस्थमा के इलाज में मदद करता है। दो, निगलने में कठिनाई, सांस फूलना, घरघराहट, ब्रोंकाइटिस और घुटन होने पर मदद करता है। तीन, फेफड़ों की भीड़ और चिंता में राहत देता है। चार, यह नाक से खून बहना और उबकाई, गहरी कर्कश आवाज, सांस फूलना रोक सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।